आप सबको जय मसीह की। प्रभु का धन्यवाद करते हैं इस सुंदर सुबह के लिए कि प्रभु ने रात भर संभाल कर हमें जीवितों की पृथ्वी पर जीवित रखा और इस बात के लिए हम उस परमेश्वर पिता का धन्यवाद करें। सच में एक नई सुबह में परमेश्वर का आनंद हमारे जीवनों में है। सच में प्रभु हमारे साथ है। ये सबसे बड़ा आनंद हमारे जीवन में है कि प्रभु हमसे प्रेम करता है और वो हमारे साथ है, क्योंकि सच में प्रभु की उपस्थिति हर समय हमारे साथ में होती है। तो इस सुबह में भी परमेश्वर की उपस्थिति में हम जाकर उसके, उसकी उपस्थिति को पूरे दिन भर में महसूस कर सकें। तो आइए हम सब मिलकर परमेश्वर के जीवित वचन से पढ़ें। भजन संहिता 67:1 में परमेश्वर का वचन कुछ इस प्रकार से कहता है, परमेश्वर हम पर अनुग्रह कर और हमको आशीष दे, वह हम पर अपने मुंह का प्रकाश चमकाए। आमेन। सच में आज की सुबह में परमेश्वर का वचन हमसे कुछ इस प्रकार से कह रहा है कि हम परमेश्वर से प्रभु के अनुग्रह को, उसकी आशीषों को और उसके प्रकाश को अपने जीवन के लिए मांगें। तो सच में हम सबको परमेश्वर अपनी आशीषों से, अपने अनुग्रह से और अपने प्रकाश से हमारे जीवनों को भरे। तो आइए हम सब मिलकर उस परमेश्वर का धन्यवाद करते हुए उसकी उपस्थिति में जाएंगे और परमेश्वर से प्रार्थना करेंगे। तो आइए हम प्रार्थना में जाएंगे। जितने भी लोग हमें फ़ोन कॉल्स, मैसेजेस करते हैं, हम उन सब के लिए निरंतर प्रार्थना करते हैं और जितने भी लोग इस प्रार्थना को सुन रहे हैं उनके लिए भी हम परमेश्वर से प्रार्थना करें। तो आइए हम सब मिलकर प्रार्थना में जाएंगे। धन्यवाद करते हैं जीवित अनुग्रहकारी पिता परमेश्वर प्रभु, इस सुंदर सुबह के लिए प्रभु धन्यवादी हैं प्रभु। सच में प्रभु जी आप अच्छे दयालु परमेश्वर हैं प्रभु, अनुग्रहकारी हैं, आशीष देने वाले परमेश्वर हैं और आश्चर्य कर्मों को करने वाले प्रभु हैं। आप सच में दयालु हैं पिता, आप प्रेमी हैं प्रभु, आपका प्रेम अगापे है परमेश्वर पिता, आप आनंद देने वाले परमेश्वर हैं पिता। सच में आपका जो आनंद है प्रभु, आप में परमेश्वर आनंद की भरपूरी है यीशु। हम आपकी तारीफ, आपकी बड़ाई करते हैं यीशु मसीह। धन्यवाद प्रभु। जितने भी लोग प्रभु आज की सुबह में इस प्रार्थना को सुन रहे हैं यीशु मसीह, हम उन लोगों के लिए तुझसे दुआ करते हैं प्रभु कि आज के पूरे दिन भर में परमेश्वर आप हर एक जन पर अपना अनुग्रह बनाए रखें प्रभु जी। हर एक जन के जीवन में परमेश्वर आप हर एक के मुख में प्रभु आपका प्रकाश चमके परमेश्वर, हर एक के जीवन में आपका प्रकाश आए प्रभु, आपकी रोशनी आए प्रभु पिता। जो लोग अंधकार में हैं परमेश्वर पिता, आप उनके जीवन में प्रभु अपने प्रकाश को दें पिता परमेश्वर, अपनी चमक को दें पिता परमेश्वर पिता। हम प्रार्थना करते हैं प्रभु जी कि आप अपनी आशीषों पे, आशीषों से भी प्रभु हर एक जन को भरें पिता परमेश्वर। प्रभु बच्चे से लेकर बूढ़े बुजुर्गों तक पिता, हर एक जन पर आपकी आशीषों को मांगते हैं प्रभु, आपकी अनुग्रह को, आपकी दया को, आपकी करुणा को, आपकी सच्चाई को, आपकी भलाई को यीशु आप हर एक के जीवन में दें पिता परमेश्वर। आज जो भी अपने घर से बाहर निकलते हैं प्रभु, किसी भी काम के लिए निकलते हैं, यीशु मसीह आप उनके कारोबार पर, आप उनकी पढ़ाई पर, आप उनकी जॉब पर, आप उनके किसी भी क्षेत्र में परमेश्वर जहां वो जाते हैं, यीशु मसीह आप अपनी आशीषों को दें और अपने अनुग्रह में प्रभु उन्हें चलाएं पिता परमेश्वर। प्यारे प्रभु जी, हर एक को प्रभु आप अच्छी सेहत प्रदान करें। आज की सुबह में परमेश्वर हर एक को प्रभु आप अपने एनर्जी से भरे पिता परमेश्वर। प्रभु हर एक के दुख दर्दों को आप दूर करें पिता परमेश्वर। प्रभु यदि आज की सुबह में परमेश्वर कोई भी प्रभु अपने आप को बीमार महसूस कर रहा है या फिर किसी दर्द में है या फिर बॉडी की किसी भी पार्ट में दर्द है, यीशु तुझसे प्रार्थना है कि प्रभु आप अपने चंगाई भरे हाथ को बढ़ाइए परमेश्वर पिता और छू लीजिए और अभी उसी वक्त चंगा कीजिए परमेश्वर पिता, क्योंकि आपके लिए प्रभु कोई भी काम असंभव नहीं है। यीशु धन्यवाद कि आपने चंगाई दे दी है प्रभु हर एक दर्द से, हर एक बीमारी से पिता, हर एक बॉडी पार्ट में प्रभु जो भी दर्द है यीशु के नाम से वो चंगाई हम घोषणा करते हैं प्रभु कि हर एक जन को प्रभु आपकी चंगाई मिले पिता परमेश्वर। प्रभु आपसे प्रार्थना है प्रभु कि आज के दिन में परमेश्वर हर एक को आप कलेश से प्रभु, गलत संगति से प्रभु जी और पिता परमेश्वर नशे से प्रभु जी बचाएं परमेश्वर पिता। जो लाइफ पार्टनर के लिए प्रभु चिंतित हैं प्रभु आप उन्हें अच्छे लाइफ पार्टनर्स को दीजिए। प्यारे पिता हम प्रार्थना करते हैं जो संतान की आशीषों को चाहते हैं यीशु मसीह आज की सुबह में परमेश्वर आप उन्हें अपने वचन के अनुसार आशीष दें प्रभु और अपने अनुग्रह में लीजिए प्रभु जी। प्यारे पिता हम प्रार्थना करते हैं प्रभु हर एक बच्चे के लिए प्रभु कि गलत संगतियों से प्रभु आप हर एक बच्चे को बचाएं प्रभु। पिता परमेश्वर रिलेशनशिप में गड़बड़ियों को प्रभु आने न दे परमेश्वर पिता, वरन अपने प्रेम को दें पिता परमेश्वर और अपनी रोशनी को आप हर एक के जीवन में दें, अपने प्रकाश को आप हर एक के मुख पर चमकाएं पिता परमेश्वर। धन्यवाद प्रभु, हर एक का जीवन प्रभु ज्योतिर्मय हो जाए, हर एक का जीवन आशीषमय हो, हर एक के जीवन पर आपका अनुग्रह हो। धन्यवाद प्रभु। सबको प्रभु आप अपने सुरक्षा दायरे में रखना, दुर्घटनाओं से, विपत्तियों से, कलेश से परमेश्वर आप हर एक को बचाना परमेश्वर, हर एक के कामों को आप सफल करना, हर एक के बिजनेस पर आप आशीष करना प्रभु। पिता जो भी प्रभु और समस्याएं भी प्रभु अगर किसी के जीवन में है प्रभु, यदि किसी के परिवार में कोई मेंटली डिस्टर्ब है यीशु मसीह आप उन्हें भी छू लीजिए, उन्हें भी रिकवर करिए पिता परमेश्वर। यदि किसी को पैरालाइज है तो प्रभु हर एक पैरालाइज का मरीज यीशु के नाम से चंगा हो जाए पिता परमेश्वर। प्रभु यदि किसी को ब्रेन ट्यूमर है तो यीशु के नाम से वो ट्यूमर निकल जाए प्रभु, वो किसी भी प्रकार का ट्यूमर है वो निकल जाए यीशु के नाम से प्रभु जी। हर एक बीमारी को हम यीशु मसीह नासरी के नाम से कैंसल आउट करते हैं, इस आत्मिक जगत में हम कैंसल आउट करते हैं पिता परमेश्वर। Thank you Father Lord Jesus कि आपने हमारी विनती प्रार्थनाओं को सुन लिया यीशु और उसका उत्तर हाँ और आमीन में दे दिया। पिता आज के पूरे दिन भर में आपकी उपस्थिति हर एक जन के साथ में मांगते हैं प्रभु। धन्यवाद, धन्यवाद और धन्यवाद हमारी प्रार्थनाओं को सुनने के लिए मेरे यीशु मसीह। धन्यवाद के साथ प्रार्थना प्रभु यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन, आमीन और आमीन।